सो, इस वीडियो में हम दो टास्क परफॉर्म करेंगे। एक तो भी backup कैसे लेना है सारे यूज़र्स का, तो हमने कमांड पहले स्पेसिफाई की है कि इस कमांड को यूज़ करके करेंगे। फिर हम देखेंगे कि भाई एक यूज़र ने जब हम चाहते हैं कि जैसे ही वो लॉग आउट करे अपने आप उसका backup ले लिया जाए होम डायरेक्टरी का, तो वो वो कैसे लेगा, वो दोनों चीज़ों को हम अभी डेमो देखते हैं। तो हम अपनी मशीन में चले जाते हैं। मशीन में जाके हम क्या करते हैं, हमारे पास पहले ही एल एस test डायरेक्टरी तो है। सबसे पहले हम रूट यूज़र की तरह लॉगिन करते हैं क्योंकि सारे यूज़र का backup लेना है। तो हम क्या करते हैं, tar C V F Z हमने पहले डिस्कस, आप कोई भी नाम रख सकते हो, तो हम home tar dot G Z file का नाम रख देते हैं। तो हमने backup लेना किसका है, होम का। तो ये क्या कर दिया इसने क्विकली, अभी तो हमारे पास दो चार यूज़र ही हैं तो इसलिए टाइम उसने कम लिया है। तो उसको बाद मैं इसको क्या कर देता हूँ, क्लियर कर देता हूँ। तो इस स्क्रीन को क्लियर, अब देख लेते हैं कि backup ले लिया कि नहीं उसने। तो यहाँ पे हमारे पास वो उसका backup आ गया। कल को हम क्या कर सकते हैं, इसको अगर हमारा कुछ करप्शन हो जाती है तो रिस्टोर कर सकते हैं। अब ध्यान रखना ये सिस्टम भी हमारा डिलीट हो सकता है, करप्ट हो सकता है। तो जनरली क्या होता है कि ये backup लेने के बाद हम कहीं इसको और भी रख सकते हैं दूसरे सिस्टम से नेटवर्किंग के थ्रू। तो ये हमारे पास था कि यूज़र ने कैसे backup लेना। अब हमें नहीं चाहिए तो मैं रिमूव कर देता हूँ, अननेसेसरी जस्ट समझाने के लिए था कि backup कैसे लेना है, तो हमने ये कर दिया। अब हम वापस यूज़र के एग्जांपल पे लेते हैं। अब हम चाहते हैं कि भी ये पूरी होम डायरेक्टरी का backup ले ले वो, तो इसके लिए हम क्या करते हैं, V I dot bash log out file होती है हमारे पास, तो वहाँ पे क्या कर देंगे भी एक कमांड लिख देंगे। कौन सी कमांड, जो backup वाली है, tar C V F Z, ठीक है। अब हम यहाँ पे Vipin लिख देते हैं, Vipin dot tar dot G Z dot G Z, हमने डॉट लिखना है, ध्यान रखना, gz. Backup किसका लेना है, होम डायरेक्टरी का लेना है, तो हम ऐसे लिख देंगे, ये होम डायरेक्टरी को डिनोट करता है। जहाँ हम अगर उसके अंदर एक पर्टिकुलर डायरेक्टरी को लेना है तो ये वाला, चलो हम इस केस में एक पर्टिकुलर डायरेक्टरी दिखा देते हैं कि इसका backup लेना है। तो अब इसको क्या करेंगे, कॉलन डब्ल्यू के उसे सेव कर देंगे। ये हमें पहले ही पता है कि कैसे सेव करना है।
तो ये हमारे पास, तो अब हम क्या करें, पहले मैं इसको स्क्रीन को क्लियर कर देता हूँ। अब ध्यान से देखें हमारे पास फाइल कितनी है, कोई भी नहीं है। अब हम क्या करते हैं, कंट्रोल डी से बाहर निकलते हैं, फिर हम विपिन आते हैं एल एस माइनस, तो उसने क्या कर दिया हमें, ये Vipin dot tar dot Z वाला backup ले लिया। अब हम नहीं चाहिए तो हम इसको रिमूव कर देते हैं और वापस जो उसके अंदर एंट्रीज की हैं उसको हम क्या कर देते हैं, डिलीट कर देते हैं। ध्यान रखना ये भी लॉगआउट वाला भी कोई प्रॉपर मेथड नहीं है अगर देखा जाए तो। हो सकता है अगर यूज़र लॉगिन आउट ही ना किया, काफ़ी देर वो काम ही कर रहा है, तब भी दिक्कत हो जाएगा। तो हमारे पास एक और यूटिलिटीज़ होती हैं एट और क्रोन, जिनको शेड्यूलर बोल देते हैं। उसमें हम ये एक स्पेसिफिक टाइम बता सकते होते हैं कि भाई इतने बजे backup ले लेना, जहाँ हम ये भी उसके अंदर बता सकते होते हैं कि हर रोज़ इतने बजे backup ले लेना, जब वीकली इतने बजे ले लेना backup, या मंथली ये ले लेना, तो वो भी हम यूटिलाइज़ कर सकते हैं। पर कमांड यही सेम ही यूज़ होंगी आपकी। तो यहाँ पे हमने क्या देखा है कि backup वगैरह, तो अगर हम इसको सारे को समराइज़ करें तो हम backup और रिस्टोर के लिए tar यूज़ करते हैं। तो हमारे पास ये डिफरेंट ऑप्शंस हैं, सी वी एफ से हम क्रिएट कर सकते हैं, एक्स से एक्सट्रैक्ट कर सकते हैं, यू से incremental backup हो गया, टी से अब दिखाता है, जेड कब जब यूज़ करते हैं जब हमने gzip के साथ compress करना है, और जे कब यूज़ करते हैं bzip2 से, ठीक है। फिर हमने देखा था कि दो स्टेप इन्वॉल्व हैं, तो अब हमने tar प्लस gzip करके देखा, tar plus bzip2 करके देखा, फिर हमने एक्सट्रैक्ट करते time tar plus g unzip करके देखा, tar plus b unzip two करके देखा। फिर हमने देखा कि सारे यूज़र का backup कैसे लेना है, तो होम का backup ले लोगे तो सारे यूज़र्स का backup ले लेगा। अगर user ने इंडिविजुअली backup लेना है और वो भूल जाता है तो इसलिए हम क्या कर दिया, हमने लॉग आउट फाइल का भी इस्तेमाल किया कि जैसे लॉग आउट करेगा ऑटोमेटिकली backup ले लिया जाएगा। तो ये सारा कुछ हमने ये कुछ वीडियोस में tar के बारे में कवर किया है।